नमस्कार दोस्तों, आपका ताजा वीडियो अपडेट के साथ स्वागत है। आज हम बात करेंगे IPL 2024 के 25वें मैच के बारे में, जिसमें Mumbai Indians और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच हाथापाई की गई। भूमिका, यह मैच वानखेड़े स्टेडियम में खेला गया था और यह एक बहुत ही रोमांचक मैच था। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की पारी में कुछ ऐसा हुआ जो टी ट्वेंटी क्रिकेट के इतिहास में पहले कभी नहीं देखा गया था। चैलेंजर्स ने 20 ओवर में 8 विकेट खोकर एक सौ छियानवे रन बनाए, लेकिन फिर भी Mumbai Indians ने 7 विकेट से इसे हराया। RCB की अद्वितीय पारी। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की पारी ने टी ट्वेंटी क्रिकेट के इतिहास को एक नया आयाम दिया। धांसू बल्लेबाजी। टी ट्वेंटी क्रिकेट में धांसू प्रदर्शन करते हुए RCB के बल्लेबाजों ने एक शानदार पारी खेली। कप्तान फाफ डु प्लेसिस इकसठ, रजत पाटीदार 50 और दिनेश कार्तिक तिरपन महत्वपूर्ण रन बनाए। लेकिन इसी दौरान ग्लेन मैक्सवेल, महिपाल लोमरोर और विजय कुमार विश्वकर्मा को बिना कोई रन बनाए ही पवेलियन लौटना पड़ा। इतिहास की पहली RCB की इस पारी ने टी ट्वेंटी प्रारूप में नए रिकॉर्ड बनाए, जहां तीन बल्लेबाजों ने अर्धशतक बनाया और एक गेंदबाज ने पांच विकेट लिए। मैच में Mumbai Indians और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच कुल पांच बल्लेबाजों ने 50 प्लस स्कोर किया। मुंबई की तरफ से ईशान किशन और सूर्यकुमार यादव ने अर्धशतक बनाए। अब वीडियो पर बात करते हैं। यहां हमने देखा कि IPL में सबसे अद्भुत मैचों में से एक में कैसे RCB ने नया रिकॉर्ड बनाया।